और दिल्ली में असदुद्दिन वैसी के घर के बाहर लगी नेम प्लेट पर काली स्याही पोत दी गई दिल्ली पुलिस CCTV फुटेज देखकर आरोपी की पहचान करने की कोशिश कर रही है पुलिस ने अब नेम प्लेट को साफ कर दिया है तस्वीरें आपको दिखा दें असदुद्दिन वैसी के बिल्ली स्थ बंगले के बाहर लगी नेम प्लेट पर किसे ने काली स्याही पोत दी है और ये किसने किया इसके लिए पुलिस प्रशासन पूरी तरह से मुस्तधी के साथ कारवाई करने में जुटा हुआ है और सबसे पहले नेम प्लेट को साफ किया गया उसके बाद अब पुलिस सी सी टी वी फुटेज खंगाल रही है और बरते हैं आगे आपके बता दें एक्टर राजपाल यादव को बड़ा जटका लग सकता दरसल ट्रैक बाउंस होने का एक मामला है जिसमें 29 माई को दिल्ली की कड़कर डूमा डालत ने राजपाल यादव को 29 जून तक लगभग 14 करोड रुपए जमा करने का आदेश दिया था कोर्ट के आदेश का पालन नहीं होने पर राजपाल यादव को जेल भी जाना पड़ सकता है आपको बता दें कि राजपाल यादव ने साल 2010 में फिल्म अता पता लापता बनाने के लिए एक बिजनसमेंट से 5 करोड रुपए ब्याज पर लिये थे और ब्याज समय जब रकम 10 करोड पहुँच गई तो उन्होंने वापस करने के लिए कहा कई बार कहने के बाद राजपाल ने 5 करोड रुपए का एक चेक दिया लेकिन जब चेक बैंक में जमा किया गया तो वो बाउंस हो गया तब कमपनी ने उनके खिलाफ मुकदमा दर्च कराया और इस पूरे मामले में राजपाल को जेल भी जाना पर सकता है चेक बाउंस होगा था और बताने हैं कि किसी फिल्म के निर्मान के लिए ये रुपए लिए गए थे ऐसा दावा किया जा रहा है अलाकि इस पूरे मामले में अब अदालत क्या कुछ फैस्टा लेती है ये देखें कब श्यक्त